गुड मॉर्निंग बच्चो, क्लास टू हिंदी बच्चो, आज हम पढ़ेंगे पाठ आठ कैसा कितना इस पाठ में हम जानेंगे कि हम जब भी किसी वस्तू को देखते हैं या उसको महसूस करते हैं तो हम उसके बारे में किस तरह जान पाते हैं नीचे दिये गए वाक्यों में पढ़ो और समझो, दूद गरम है, यानि दूद को हमने महसूस किया कि वो कैसा है, गरम है, ठंडा है या कैसा है मा ने हरे केले की सबजी बनाई, यहां हमें केले का रंग पता चल रहा है पेड़ पर दो बंदर हैं, ग्लास में थोड़ा पानी है, पेड़ पर दो बंदर है, हमें पता चल रहा है यहां कि पेड़ पर कितने बंदर हैं और क्लास में कितना पानी है तालाब में एक सख्वेद बहुला है, मेरे पास पांच-छे पैंसिले हैं अब यहां हम देखेंगे इन वाक्यों में नाम वाले शब्दों को कैसा या कितना होने का पता चलता है कैसा दूद गरम केले हरे कितना बंदर दो पानी थोड़ा कैसा बगुला क्या था सफेद और कितना था एक पैंसिले कैसी थी रंग भी रंगी थी और पांच थी बच्चों इस तरह हम जान पाते हैं किसी भी चीज के बारे में कि वो कैसी है कितनी है और उनको हम समझते हैं कि उनका क्या रंग रूप है और क्या उनकी गिंती है